सो, भाई Navy का एग्ज़ाम बहुत जल्दी होने वाला है। अगले बीस दिन के अंदर आपको एग्ज़ाम में बैठना पड़ सकता है। डबल ए एस एस आर के लिए बेस्ट ऑनलाइन प्रैक्टिस सेट परीक्षा app पे अवेलेबल है। बीस टेस्ट हैं हिंदी और इंग्लिश में। बाकी मैंने बात कर ली है, शाम तक और भी लेटेस्ट जो प्रैक्टिस सेट्स हैं अपडेट कर लिए जाए कर दिए जाएंगे। सो इनको परचेज़ करने के लिए जब आप परचेज़ आप ओपन करोगे तो यहाँ पे ये ऑप्शन आपको नहीं दिखेगा, आप शो का ऑप्शन दिखेगा। चूँकि मैंने परचेज़ कर रखा है इसलिए ऐसा ऑप्शन दिख रहा है। इस पर परचेज़ करोगे तो आपको शो पे क्लिक करना होगा। जब आप शो पे क्लिक करोगे तो मिनिमम दो सौ निन्यानवे पे करने के लिए बोलेगा। टच करना इस पर एक बार, यहाँ पे इंटर कोड का ऑप्शन आएगा। एक कोड मैं आपको दे रहा हूँ INDIANV50, ये कोड डाल देना। इससे आपको सीधा डेढ़ सौ का डिस्काउंट मिल जाएगा और मात्र एक सौ उनचास रुपये में वो टेस्ट सीरीज आपको मिल जाएंगी, जो कि हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में है। जब आप परचेज़ कर लोगे, पेमेंट आपकी सक्सेसफुल हो जाएगी, तब आपको किस इस तरीके का चिन्ह दिखेगा, कुछ इस तरीके का साइन आपको दिखेगा। डायरेक्ट इस पर आप क्लिक करना और यहाँ पे देख लीजिए आपके जो एक फ्री में डेमो टेस्ट है वन टू थ्री फोर, इस तरीके से सारे मॉक टेस्ट आपके अवेलेबल हो जाएंगे। लगाओ, है ना। So hello everyone, this is Ankit, welcome back to my channel. इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ Indian Navy का जो नेक्स्ट बैच है अगस्त 2021 बैच का, जिसकी वैकेंसी आ चुकी है, फॉर्म भी फिल हो चुकी है, उसका एग्ज़ाम कब होगा, एडमिट कार्ड कब आएंगे और जो मेरिट लिस्ट है वो कब तक आएगी। क्योंकि जो बैच है वो अगस्त का है और अभी जून है, मतलब जून और जुलाई दो महीने के अंदर सब कुछ होना है। आपका एडमिट कार्ड भी आ जाएगा, एग्ज़ाम भी हो जाएगा, पीएफटी भी हो जाएगा, मेडिकल भी हो जाएगा और अगस्त में आपकी ज्वाइनिंग भी हो जाएगी। सो ये सारी चीज़ें कैसे होंगी, क्या पॉसिबल है या नहीं, या अभी और डिले होगा, सारी चीज़ें मैं आपको इस वीडियो में डिस्कस करूंगा। उससे पहले एक बार मैं एलिजिबिलिटी पे बात करना चाहता हूं, क्योंकि जब ये वैकेंसी आई थी मैं वीडियो नहीं बना पाता, मेरी दादी एक्सपायर हो गई थी। सो मैं पंद्रह बीस दिन के लिए इनएक्टिव रहा और वैकेंसी पे वीडियो भी नहीं बनाई थी। I hope आप सभी को पता चल गया था, है ना। सो देखिए यहाँ पे जो आपका एग्ज़ाम है, देखो काफ़ी सारी चीज़ें मुझे बतानी है क्योंकि टोटली जो पैटर्न है चेंज हो चुका है। पहले ऑनलाइन एग्ज़ाम होता था, है ना, सारी चीज़ें आपको पता थी। अब जो है ऑफलाइन एग्ज़ाम होगा और भी चीज़ें चेंज हुई है, मैं आपको बताऊंगा। देखो यहाँ पे टोटल जो वैकेंसीज़ हैं वो आपकी पच्चीस सौ वैकेंसीज़ हैं। डबल ए में पाँच सौ वैकेंसीज़ और एस एस आर में टोटल दो हज़ार वैकेंसीज़ हैं। यहाँ पे एक चीज़ और है कि सभी लोगों को नहीं बुलाया जाएगा, केवल दस हज़ार लोगों को बुलाया जाएगा। और वो दस हज़ार लोग कौन से हैं? वही लोग हैं जिनके ट्वेल्थ में हायर परसेंटेज हो गए। देखो यार ये चीज़ बहुत गलत है। इंडियन एयरफोर्स ने भी जब करा था तब भी गलत था, है ना। रैली में हायर परसेंटेज वालों को ही बुलाया गया था, उसका रिजल्ट आपने देखा क्या हुआ। जिनके ninety, ninety two, ninety three, ninety five percentage percent थे, उनका एडमिट कार्ड आया, उन्होंने रैली को अटेंड करा और ज़्यादा फिजिकल अच्छे से हुआ नहीं और उन्हें भर्ती कर लिया गया। रिजल्ट में आपने एक न्यूज़ सुनी होगी कि लगभग डेढ़ सौ लोग छोड़ के आ गए एयरफोर्स। क्यों छोड़ के आ गए? क्योंकि वो ninety, ninety two, ninety five percent वालों को एयरफोर्स में जाना ही नहीं था एक्चुअली। अब चूँकि उनके एडमिट कार्ड आ गए तो वो चले गए और पास हो गए तो सेलेक्ट हो गए, लेकिन एट the end वो छोड़ के आ गए। अब उसकी वजह से हुआ क्या कि एक जो एवरेज स्टूडेंट था जो कमज़ोर स्टूडेंट था जिसके सिक्सटी परसेंट थे, sixty five, seventy, eighty percent तक थे, उनको मौका ही नहीं मिला, उसका मौका चला गया। वैसे इससे इंडियन एयरफोर्स को कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि किसका मौका गया किसका नहीं गया, उनको अपना बैच फुल करना उससे मतलब है। देखा आपने कि आ, किस तरीके से सभी टीचर्स दिल्ली गए थे, लेकिन कोई भी उसका उनका सुनवाई नहीं हुआ या कोई भी चीज़ें चेंज नहीं हुई। सेम चीज़ नेवी भी कर रहा है कि जो ट्वेल्थ में हायर परसेंटेज है उनको ही बुला रहा है, और ऑब्वियस सी बात है इसकी वजह से जो एवरेज स्टूडेंट्स हैं, कमज़ोर स्टूडेंट्स हैं जिसके सिक्सटी परसेंट थे, कमज़ोर स्टूडेंट्स का मतलब मेरा कि जो ट्वेल्थ में कमज़ोर थे अभी वो क्या हैं, अभी वो कैसी पढ़ाई कर रहे हैं वो अलग मैटर है। ट्वेल्थ में उनके अगर कम परसेंटेज थे तो वो उनको मौका ही नहीं दिया जा रहा है ना। सो ये बहुत सारी चीज़ें गलत हैं, जो होनी है वो तो हो ही रही हैं। और भी कुछ चीज़ें जो मैं आपको बताऊंगा। अब मेन टॉपिक पे आते हैं, मेन बात कर लेते हैं जो जो जानने के लिए आप इस वीडियो पे आए हो। देखो यार, इस वैकेंसी पे मैंने कुछ भी नहीं बोला था, इसलिए मैंने मुझे थोड़ा सा बोलना था जो मैंने बोल दिया कि जो चीज़ें हैं वो गलत हैं, बट हम उन्हें चेंज नहीं कर सकते, जो है हमें एक्सेप्ट करनी पड़ेंगी। नेवी भी यही कर रहा है, नाइन्टी नाइन्टी फाइव परसेंट वालों को बुलाएगा, एडमिट कार्ड देगा, वो जाएंगे ज़रूर, लेकिन एट the end क्या पता वो नेवी ज्वाइन करें ना करें, उनकी मर्ज़ी है। सो इससे बस एवरेज स्टूडेंट्स जो जिनका कम परसेंटेज है उनका नुकसान हो रहा है। देखो हम बात करने आए यहाँ पे कि एडमिट कार्ड कब आएगा और एग्ज़ाम कब होगा और जो आपकी मेरिट लिस्ट है वो कब तक आएगी, क्योंकि जो बैच है आपका अगस्त का है, दो महीने हैं आपके पास। देखो यार, मैं कुछ भी अपनी ओर से बताने वाला नहीं हूँ। 2019 में वैकेंसी आई थी डबल एस एस आर की, से इसके बाद से वैकेंसी नहीं आई, फाइनली ये वैकेंसी आई है। तब तक मैंने कुछ नहीं बताया अपने मन से, तो फ़िलहाल अभी भी मैं अपने मन से कुछ भी बताने वाला नहीं हूँ। अब मैं आपको वही चीज़ें बताऊँगा जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन में दे रखी है। एक चीज़ है देखो, एडमिट कार्ड या एग्ज़ाम कब तक होगा ये हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि कब हो सकता है। अब वो एक्सपेक्ट हम ऐसे तुक्का नहीं लगाएंगे। यहाँ पे देखिए पॉइंट नंबर सी में लिखा है, the merit list will be available on website W W dot join Indian navy dot G O V dot in on twenty third July twenty twenty one, है ना। दो हज़ार इक्कीस तेईस जुलाई को जो आपकी मेरिट लिस्ट है वो अवेलेबल हो जाएगी। यहाँ पे ऐसा कोई कुछ भी नहीं लिखा है कि अप्रॉक्सीमेटली, टेंटेटिवली कि लगभग या संभवतः तेईस तक हो सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं। साफ साफ लिखा है कि तेईस जुलाई दो हज़ार इक्कीस को जो मेरिट लिस्ट है वो आपकी अवेलेबल हो जाएगी। तो इसका सीधा सा सीधा मतलब है कि इससे पहले आपका एग्ज़ाम हो जाएगा। अब देखिए, मुझे जो लगता है आपका जो कंफर्म मैं आपको बता रहा हूँ, नाइन्टी परसेंट कन्फर्म है कि जो आपका एग्ज़ाम है वो जून में होगा। जून के लास्ट वीक में आपका जो एग्ज़ाम है वो शेड्यूल हो सकता है और जल्दी आपको इसकी डिटेल्स भी देखने को मिलेंगी ऑफिशियल वेबसाइट पे। अब सिंपल सी बात है, एडमिट कार्ड की बात आती है तो जून के लास्ट वीक में अगर आपका एग्ज़ाम हो रहा है तो दस दिन पहले आपका एडमिट कार्ड आ जाएगा।
और इसके बाद आपका जो जुलाई महीने है, तेईस जुलाई को आपकी मेरिट लिस्ट आ जाएगी और अगस्त वाला बैच आप ज्वाइन कर पाओगे। सो यही थी इन्फॉर्मेशन कि आपका जो एडमिट कार्ड है वो कब आएगा और जो एग्ज़ाम है वो कब होगा और जो मेरिट लिस्ट है वो क्या जुलाई में आएगी। तो वो चीज़ आपने क्लियर देख ही ली कि तेईस जुलाई 2021 को आपकी जो मेरिट लिस्ट है वो आ जाएगी। मतलब सिंपल सी बात है, देखो मैं नब्बे परसेंट बोलता हूँ कि जून के लास्ट में आपका एग्ज़ाम होगा, दस परसेंट छोड़ देता हूँ कि जुलाई के स्टार्टिंग में। बाकी अगर आपके मन में ये डाउट है कि एग्ज़ाम पोस्टपोन्ड हो जाएगा या वगैरह वगैरह, ऐसा कुछ भी नहीं होगा। 2019 के बाद वैकेंसी आई है जिसमें ऑफलाइन एग्ज़ाम हो रहा है, दस हज़ार लोगों को बुलाया जा रहा है। तो मुझे नहीं लगता कोई भी ऐसी दिक्कत होगी जिसकी वजह से एग्ज़ाम को पोस्टपोन करना पड़े। सिंपल सी बात है, आपका एग्ज़ाम होगा। अब आपकी तैयारी ऑब्वियस सी बात है कि हायर परसेंटेज वालों को बुलाया जा रहा है तो उनकी तैयारी अच्छी ही होगी। सभी को मौका दिया जाता, बट नहीं दिया जा रहा है मौका, इसमें हम कुछ नहीं कर सकते, हम सिर्फ बात कर सकते हैं जो कि मैं कर रहा हूँ, इसके इससे ज़्यादा और कोई कुछ नहीं कर सकता। नेवी, एयरफोर्स, इन हमारे डिफेंस के ख़िलाफ़ हम नहीं जा सकते, या फिर जाओगे भी तो कुछ मिलने का नहीं है। सो आपका जो एग्ज़ाम है वो फिर से एक बार बता दे रहा हूँ, जून में होगा, कंफर्म नाइन्टी परसेंट है मेरी ओर से कि नाइन्टी परसेंट आपका जून के लास्ट वीक में, दस परसेंट मैं छोड़ देता हूँ कि जुलाई के पहले वीक में हो सकता है, बाकी मुझे नहीं लगता जुलाई के पहले वीक में होगा। जून में आपका एग्ज़ाम हो जाएगा, दस दिन पहले एडमिट कार्ड आपको देखने को मिल जाएंगे। जैसी ऑफिशियल वेबसाइट पे कोई अपडेट आएगी मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। बाकी काफ़ी सारी चीज़ें मुझे आपको बतानी है कि जो आपका एग्ज़ाम होगा वो कैसे क्या होगा और पीएफटी कब होगा, है ना, क्योंकि चेंजेस हुए हैं तो उसके लिए मैं वीडियोस आपको करता जाऊंगा। सिलेबस वगैरह के बारे में आपको अगर जानना है, ऑफिशियल सिलेबस क्या है, क्वेश्चन किस टाइप के आते हैं, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस अगर आपको जानने हैं, ये सारी चीज़ें तो कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। बाकी वीडियो कैसी लगी मुझे बताइएगा। मैंने कोई भी स्क्रिप्ट नहीं लिखी या कुछ भी नहीं सोचा मुझे क्या क्या बोलना है, जस्ट मैंने माइक ऑन किया, मुझे जो जो बोलना था, क्योंकि ऑलमोस्ट पंद्रह बीस दिन के बाद मैं आया हूँ, इनएक्टिव था, तो मुझे जो भी बोलना था मैंने बोल दिया इस वैकेंसी के बारे में। बिल्कुल मैं निराश हूँ इस वैकेंसी से, क्योंकि जो चीज़ें ये कर रहे हैं ऐसा नहीं करना चाहिए, सभी को मौका मिलना चाहिए, लेकिन अब जो है वो है, वो उनको ये मतलब नहीं है कि आपके परसेंटेज कितने हैं, आपको आपकी सिचुएशंस क्या हैं, उनको बस अपना बैच फुल करने से मतलब है। तो इन्हें अगस्त बैच इनको कंप्लीट करना है तो ऑब्वियसली अगस्त बैच आपका कंप्लीट होगा, टाइम पे कंप्लीट होगा, सो एग्ज़ाम भी आपका टाइम पे होगा। यही सारी चीज़ें मुझे आपको बतानी थी। होप ये वीडियो आपको थोड़ी सी हेल्प करी होगी, थोड़ा सा कॉन्फिडेंस लाई होगी। अगर आप इनएक्टिव रहे होंगे तो थोड़ा बहुत एक्टिव होगे। देखो आपके नाइन्टी परसेंट थे ट्वेल्थ में, वो अलग बात है, लेकिन अभी आपको प्रैक्टिस करने की ज़रूरत है, है ना। आपको साठ मिनट में सौ क्वेश्चन करने हैं और आपके सामने साथ में जो दस हज़ार लोग हैं वो भी देख लो आपके टक्कर के नाइन्टी, नाइन्टी वन, नाइन्टी टू है ना, ऐसे वाले हैं। तो अगर उनको कम्पीट करना है पच्चीस सौ के अंदर अगर आपको आना है तो ऑब्वियस सी बात आपको मेहनत करनी पड़ेगी, हार्ड प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। सो प्रैक्टिस करिए। परीक्षा app पे ऑनलाइन टेस्ट है आपके, जो कि सिक्सटी मिनट का टाइम मिलेगा, ऑनलाइन लाइव प्रैक्टिस से चलेंगे। डिस्क्रिप्शन पे आपको परीक्षा ऐप की लिंक मिल जाएगी। वीडियो की स्टार्टिंग में मैंने आपको बताया था डिटेल, है ना, वैसे आप कर लेना, परीक्षा app पे टेस्ट है वो लगा लेना। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो अच्छी लगी हो तो कमेंट बॉक्स में बताना, कमेंट बॉक्स जरूर चेक करूँगा। Take care, bye guys.